तो दोस्तों अब फाइनली वह टाइम आ चुका है जब हमें डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर बहुत सारे नए और पुराने रेसलर का रिटर्न देखने को मिलने वाला है। और आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग उसी के बारे में करेंगे बात कि हमें Royal Rumble 2024 में कौन कौन से रेसलर का रिटर्न देखने को मिलने वाला है।
तो
वीडियो काफी इंटरेस्टिंग हो गया, वीडियो के अंत तक बने रहे। तो दोस्तों Royal Rumble 2024 के अंदर सबसे पहला रेसलर हमें रिटर्न करते हुए दिख सकते हैं हमारे 619 मास्टर रे मिस्टीरियो, कि दोस्तों करंट टाइम में अभी इंजर्ड है।
जो
इनका रिपोर्ट करंट टाइम में आया था कि यह 3 से 4 वीक में फाइनली रिकवर हो जाने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग ये मान लो कि रे मिस्टीरियो हमें Royal Rumble 2024 में अपना रिटर्न करते हुए दिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट रेसलर आते हैं हमारे द गेम ट्रिपल एच, जिनका दोस्तों आप लोग इस बार होप कर सकते हो कि शायद से हम लोग को देखने को मिल जाए Royal Rumble में इनका रिटर्न।
है। क्योंकि
ट्रिपल एच ने अपना last match officially W W company के अंदर कभी रेसल किया ही नहीं। तो दोस्तों अभी तो ट्रिपल एच डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के ओवरऑल मैनेजर बन चुके हैं।
तो
दोस्तों कुछ भी हो सकता है, लेकिन आप लोग ज्यादा होप नहीं कीजिएगा।
इस
इसके बाद हम लोग नेक्स्ट रेसलर के बारे में बात करने वाले हैं जो कि होने वाला है मॉन्स्टर केन, जिनका हमें वन टाइम अपीयरेंस देखने को मिल सकता है Royal Rumble के अंदर। दोस्तों जब भी Royal Rumble का नाम आता है तो केन का नाम सबसे टॉप पर आता है, क्योंकि दोस्तों केन हमेशा Royal Rumble के लिए जाने जाते हैं।
दर
आपको बता दूं कि केन डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर वो रेसलर है कि दोस्तों ओवरऑल सबसे ज्यादा अभी तक Royal Rumble के अंदर पार्टिसिपेट कर चुके हैं।
जो
साथ ही साथ अगर ओवरऑल टोटल अगर एलिमिनेशन देखा जाए तो वह केन ने ही किया है आज तक Royal Rumble के अंदर।
है।
इसलिए दोस्तों जब भी Royal Rumble आता है तो केन का नाम सबसे पहले निकलकर सामने आता है। तो आप लोग यह होप कर सकते हो कि केन का हमें वन टाइम अपीयरेंस देखने को मिल सकता है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट रेसलर के बारे में बात करें जो कि है हमारे 16 time world champion John Cena, जिनका मे भी हमें रिटर्न देखने को मिल सकता है Royal Rumble में।
है। दो
दोस्तों अगर आप लोग जॉन सीना को अच्छे से जानते होंगे तो दोस्तों आपको पता होगा कि जॉन सीना एक बहुत ही ज्यादा हम्बल रेसलर है और इनको जब भी मौका मिलता है तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर जरूर से आते हैं।
है।
तो दोस्तों आप लोग होप कर सकते हो कि आपको जॉन सीना देखने को मिल जाए।
इस
इसके बाद हमारे नेक्स्ट रेसलर है the Brahma bull the Rock, जिनका रिटर्न दोस्तों हम सबको शायद से देखने को मिल सकता है Royal Rumble के अंदर, क्योंकि इनका अपीयरेंस हमें देखने को मिलता फर्स्ट जनवरी के मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में, जहां उन्होंने ट्राइबल चीफ roman reings को भी टारगेट किया था। और ये रूमर्स है कि the Rock versus Roman Reigns का मैच हमें देखने को मिल सकता है एलिमिनेशन चेंबर में।
और
वही आपको बता दें कि roman reings अपना अनडिस्प्यूटेड टाइटल डिफेंड करने वाले हैं Royal Rumble के फेटल फोर वे मैच में, जिनका पार्टिसिपेट है Roman Reigns, Randy Orton, AJ Styles and LA Knight.
में
तो हो सकता है कि यहाँ पर हमें the rock का रिटर्न देखने को मिल जाए। इसके बाद नेक्स्ट रेसलर के बारे में बात कर लेते हैं जो कि होने वाले हैं हमारे स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन, जिसका दोस्तों रिटर्न हम सबको देखने को मिल सकता है Royal Rumble में।
इसके वही
दोस्तों आप इनका होप कर सकते हैं कि इनका हमें रिटर्न देखने को मिल जाए, लेकिन इसका चांसेस बहुत कम है। इसके बाद नेक्स्ट रेसलर के बारे में बात कर लेते हैं जो कि दोस्तों होने वाले हैं ब्रॉन स्ट्रोमैन, जिनका आपको रिटर्न 100% देखने को मिल सकता है Royal Rumble के अंदर।
है। दोस्त
तो इनका जो भी इंजरी वगैरह था वह सब क्लियर हो चुका है, तो डब्ल्यू वाले इस मॉन्स्टर को रॉयल रंबल में ज़रूर फीचर करने वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट रेसलर है सेमस, जिनका रिटर्न हमें काफ़ी टाइम से डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर देखने को नहीं मिला।
इसके
वही आपको याद होगा कि दोस्तों सेमस लास्ट मैच एज के साथ रेसल किए थे। उसके बाद दोस्तों ये करंट टाइम में दिखाई ही नहीं दे रहे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर।
उसके
और मैं आपको बता दूँ कि करंट टाइम में इसके साथ कोई इंजरी वगैरह का सीन है ही नहीं। बस डब्ल्यू डब्ल्यू के पास इनके लिए कोई प्लान ही नहीं है, जिसके वजह से इन्हें डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी से दूर रखा गया है।
ही
तो दोस्तों आप लोग हंड्रेड परसेंट होप कर सकते हो कि सेमस का रिटर्न हमें रॉयल रंबल में देखने को मिलने वाला है।
है।
इसके बाद नेक्स्ट रेसलर है हमारे the beast incarnate Brock Lesnar, जिनका हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि हमें इनका रिटर्न देखने को मिलने वाला है रॉयल रंबल में।
है। में
दोस्तों आपको बता दो कि इनका लास्ट मैच हमें cody rhodes के साथ समर स्लैम में देखने को मिला था।
वही
अगर बात करें brock Lesnar की तो उनके बिना रॉयल रंबल अधूरा सा लगता है। तो दोस्तों आप लोग हंड्रेड परसेंट होप कर सकते हो कि इनका हमें रिटर्न देखने को मिलने वाला है रॉयल रंबल में।
इस
इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं गोल्डबर्ग चचा के बारे में। वैसे तो इनका चांसेस कम है रॉयल रंबल में रिटर्न करने का, लेकिन आप लोग होप कर सकते हो कि इनका रिटर्न हमें देखने को मिल जाए रॉयल रंबल में। तो दोस्तों ये सारे उन रेसलरों का लिस्ट है जिनका रिटर्न हमें रॉयल रंबल में देखने को मिल सकता है।
में
वे आपके अकॉर्डिंग अगर कोई और रेसलर मेरे से छूट गया है तो दोस्तों आप लोग उनका नेम comment बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो।